जय हिंद, नमस्कार साथियों। आज हम आपके लिए मैथ का टॉपिक लेके आए हैं दोस्तों। आज आपका टॉपिक रहेगा त्रिकोणमिति। इसमें से लगभग एक या दो क्वेश्चन उठता है दोस्तों, और वो क्वेश्चन किस प्रकार से उठता है और किस लेवल तक पूछता है उसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। और Trignometry आज का हमारा जो चैप्टर रहेगा त्रिकोणमिति, इसमें बेसिक से हम हाई लेवल तक चलेंगे। जब आपके आर्मी में जितना लेवल आता है उस लेवल तक बात करेंगे दोस्तों। देखो त्रिकोणमिति जो हमारे पास शब्द है, इसका सबसे पहले हम इसका निचोड़ निकालते हैं। इसका अगर पोस्टमार्टम करते हैं दोस्तों तो होता क्या है, देखो सबसे पहले इसकी बात करें, इसको तोड़ें तो त्रि और कोण और मिति, ये तीन वर्ड बन रहे हैं दोस्तों। त्रि का मतलब दोस्तों होता है तीन, और कोण का मतलब आपको पता है कि कोण ही होता है एंगल, और मिति का मतलब होता है ज्यामिति, आकृति, ज्यामिति या आकृति। बात आ रही है समझ में? तो दोस्तों ऐसे बेसिक से समझिए, त्रिकोणमिति का मतलब ये होता है कि तीन कोणों वाली आकृति। लेकिन आकृति कौन सी? तीन कोणों वाली तो आकृतियां बहुत होती है। देखो एक तो त्रिभुज होते हैं, त्रिभुज में एक तो जैसे हम पढ़ते हैं समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज, कई सारे त्रिभुज होते हैं। अब हम बात करते हैं ये लगता किसमें है, त्रिकोणमिति किसमें लगता है दोस्तों। आप इसके बारे में यदि चर्चा करते हैं तो त्रिकोणमिति जो है एक समकोण त्रिभुज में लगता है। किसमें लगता है दोस्तों? समकोण त्रिभुज में लगता है। ये दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जो त्रिकोणमिति होते हैं वो समकोण त्रिभुज में लगते हैं, और जिसमें एक एंगल होता है 90 डिग्री का होता है। आपको पता होना चाहिए कि समकोण त्रिभुज की प्रॉपर्टी होती है दोस्तों, एक एंगल 90 डिग्री का होता है, इसके षष्ठ सामने वाली भुजा कर्ण होती है। क्या होती है दोस्तों? कर्ण होती है। और जिस पर 90 डिग्री का एंगल बना होता है वो होता है आधार, बेस बोलते हैं जिसे, आधार होता है। बात आ रही है समझ में? और जो एंगल बनाता है वो क्या होता है? लंब होता है दोस्तों। ये ध्यान रखिएगा, समकोण त्रिभुज में ये तीन भुजाएं होती है और तीनों भुजाओं का ये नाम होता है। ये जो इस पे परपेंडिकुलर होता है वो तो बेस होता है, और जो लंब डालता है वो लंब होता है, और जिसके 90 डिग्री के एंगल के जस्ट सामने वाली जो भुजा होती है दोस्तों वह कर्ण होता है। अगर बात करते हैं इसमें हमें दो भुजाएं दे दी, मान लो कर्ण दे दिया, आधार दे दिया तो लंब निकाल सकते हैं। यदि हमें लंब और कर्ण दे दिया तो हम आधार निकाल सकते हैं। इसके बारे में एक पाइथागोरस महाराज आए थे, उन्होंने क्या बताया था कि पाइथागोरस ने यह बताया था, मेरे प्यारे दोस्तों यहां से ध्यान से समझिए कि पाइथागोरस ने क्या बताया था कि पाइथागोरस नाम का जो वैज्ञानिक आया था, व्यक्ति था, उसने ये बताया था कि जो कर्ण होता है, यानी ये जो भुजा होती है 90 डिग्री के एंगल के जस्ट सामने वाली भुजा होती है, वो इस दोनों भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होती है। आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये बताया था भाई पाइथागोरस ने। पाइथागोरस ने क्या बताया था कि कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है दोस्तों आधार का स्क्वायर और प्लस लंब का स्क्वायर, इस दोनों भुजाओं का क्या होता है, स्क्वायर का योग होता है। ये होता है कर्ण। बात आ रही समझ में?
अगर हम बात करते हैं दोस्तों आगे आगे बढ़े थोड़ा सा इसमें, तो आपको पता होना चाहिए कितने त्रिकोणमिति होते हैं। देखो त्रिकोणमिति में हम छह थीटा पढ़ते हैं मेनली, वो थीटा कौन से है दोस्तों वो आपको ध्यान में रखना है। वो देखो बात करते हैं, सबसे पहले हम थीटा सीरियल वाइज याद रखना दोस्तों। सबसे पहले थीटा पढ़ते हैं साइन थीटा, उसके बाद में आगे बढ़े तो कोस थीटा, उसके बाद में टेन थीटा आता है दोस्तों, उसके बाद में बात करते हैं हम तो कोट थीटा आता है, उसके बाद में सेक थीटा आता है, उसके बाद में कोसेक थीटा आता है। बात आ रही समझ में दोस्तों? अगर थोड़ी सी आगे चर्चा करें, हाँ इनको सीरियल वाइज याद रखना है दोस्तों। साथी जुड़ चुके हैं, राहुल राम राम भाई, राम राम, सतीश कुमार जय हिंद। हाँ भाई देखो कमेंट पे ज्यादा ध्यान नहीं देंगे हम, हम अपना थोड़ा सा आगे मैटर बढ़ाते हैं दोस्तों, आगे की ओर बढ़े। देखो सबसे पहले ये सीरियल वाइज इसलिए याद करते हैं क्योंकि जो साइन थीटा होता है वो किसका उल्टा होता है, कोसेक थीटा का उल्टा होता है। तो मैं ये लिख सकता हूं दोस्तों साइन थीटा बराबर वन अपॉन कोसेक थीटा। अगर बात करते हैं आगे तो कोस थीटा होता है वो किसका उल्टा होता है दोस्तों, सेक थीटा का उल्टा होता है। तो मैं ये भी लिख सकता हूं कि कोस थीटा बराबर एक बटा सेक थीटा। बात आ रही है समझ में? अब देखो आगे बात करते हैं टेन थीटा की, तो टेन थीटा बराबर मैं क्या लिख सकता हूं, टेन थीटा किसका उल्टा होता है, टेन थीटा बराबर एक बटा कोट थीटा होता है। क्या होता है दोस्तों, एक बटा कोट थीटा। अब देखो यहां से आपको दो तीन चीजें सीखने को मिलेगी दोस्तों कि साइन थीटा बराबर यदि एक बटा कोसेक थीटा होता है तो कोसेक थीटा बराबर क्या होगा, एक बटा साइन थीटा हो जाएगा। देखो यहां पर यह भी चीजें होती है कि यदि साइन थीटा बराबर एक बटा कोसेक थीटा होता है तो कोसेक थीटा बराबर क्या आ जाएगा, एक बटा साइन थीटा। यानी ये एक दूसरे को क्या होते हैं, विपरीत होते हैं। यदि साइन थीटा का उल्टा कोसेक थीटा होता है तो कोसेक थीटा का उल्टा क्या होगा, एक बटा साइन थीटा। ये ध्यान में रखिएगा दोस्तों। आगे देखो, आगे बात करते हैं, जैसे कोस थीटा बराबर होता है एक बटा सेक थीटा, तो दोस्तों मैं ये भी लिख सकता हूं क्या, सेक थीटा बराबर एक बटा कोस थीटा। यहां से ध्यान से समझ लीजिए, यहां से क्वेश्चन बनेगा आपके, एक बहुत शानदार क्वेश्चन बनेगा, अगर आपको ये ध्यान होगा तो ही वो क्वेश्चन कर पाओगे। हाँ आगे देखो, आगे बात करते हैं कि टेन थीटा बराबर क्या होता है, वन अपॉन कोट थीटा। तो कोट थीटा बराबर क्या लिख सकता हूं मेरे प्यारे दोस्तों कि कोट थीटा बराबर मैं लिख सकता हूं एक बट्टा टेन थीटा लिख सकता हूं। अब देखो दोस्तों हमने ये चीजें इसलिए पढ़ी है क्योंकि इससे क्वेश्चन बनता है, और वो क्वेश्चन क्या बनता है दोस्तों ये देखिए ध्यान से कि क्वेश्चन क्या पूछेगा। एक चीज और ध्यान रखिएगा यहां से, वो चीज बताता हूं मैं आपको। देखो जैसे टेन थीटा बराबर क्या होता है दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि टेन थीटा बराबर होता है वन अपॉन कोट थीटा। ये बेसिकली फॉर्मूले हैं, ये आपको याद करने हैं। देखो टेन थीटा बराबर होता है वन अपॉन कोट थीटा, तो आपको पता होना चाहिए कि कोट थीटा बराबर वन अपॉन टेन थीटा होता है। लेकिन एक फॉर्मूला और होता है, वो यहां से क्या ध्यान रखना है आपको, वो ये ध्यान रखना है कि टेन थीटा बराबर साइन को उसके पदों में टेन का क्या मान होता है, टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कोस थीटा। क्या होता है? साइन थीटा बटा कोस थीटा। ये भी एक बेसिकली फॉर्मूला होता है दोस्तों, इसका भी आप विशेष तौर से ध्यान रखिए। अब देखो क्वेश्चन एक और क्या पूछ सकता है यहां से, कोट थीटा बराबर क्या होगा? तो कोट थीटा बराबर दोस्तों क्या होता है कि कोस थीटा बटा साइन थीटा, क्योंकि साइन और जो कोट होते हैं वो एक दूसरे के क्या होते हैं, जस्ट अपोजिट होते हैं, विपरीत होते हैं। टेन थीटा बराबर होता है वन अपॉन कोट, तो आपको इसको उल्टा भी लिख सकते हो। बात आ रही है समझ में? यहां तक समझ में आ गई? तो अब मैं आपको बता देता हूं दोस्तों यहां से क्वेश्चन किस प्रकार से उठता है और क्वेश्चन कैसे पूछता है अगला एग्जामिनर, उसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं थोड़ी सी। देखो क्वेश्चन क्या पूछता है, मैंने आपको क्वेश्चन दिया दोस्तों, आपके सामने मैंने क्वेश्चन लिखा है कि sine theta dot cosec theta, cosec theta का मान क्या है, ये क्वेश्चन पूछ लेता है आपको। क्या पूछेगा? Sine theta dot cosec theta का मान क्या होगा। नीचे अगर ऑप्शन में दे रखे होंगे तो ऑप्शन में क्या दे सकता है वो आपको एक बार एक क्वेश्चन बता के बताऊं। ऑप्शन में ये देगा जीरो, ऑप्शन बी एक, ऑप्शन सी दो, ऑप्शन डी और तीन। यदि ऐसे ऑप्शन आ गए तो आप कैसे करोगे ऐसे क्वेश्चन को? देखिए समझिए, यहां पर सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि साइन थीटा बराबर मैंने आपको क्या बताया था कि जो साइन थीटा होता है उसके बराबर होता है वन अपॉन कोसेक थीटा। ये आपको मैंने बताया है, ये पहले यहां पर ध्यान दे लीजिए, ये मैंने आपको चीजें बताई है दोस्तों यहां पर कि अगर साइन थीटा होता है वो किसका उल्टा होता है, कोसेक का उल्टा होता है, कोसेक का उल्टा होता है, टेन कोट का उल्टा होता है। इस प्रकार से आपको ध्यान रखिए तो आपके ये क्वेश्चन करने में दिक्कत नहीं आएगी। ये क्वेश्चन देखो कैसे होगा, देखो ध्यान से समझ लो, आगे आपकी दिक्कत नहीं आएगी। जैसे साइन थीटा, यहां पर मैं कोसेक थीटा को चेंज कर सकता हूं यहां से, या तो मैं कोसेक थीटा को चेंज कर लूं या साइन को चेंज कर लूं, दोनों में से किसी एक को चेंज कर सकता हूं। यदि मैं साइन को चेंज करूं, पहली बात आपको यह सीखनी है मैं चेंज कैसे करूंगा। देखना कि जैसे साइन थीटा है, मैं साइन को चेंज करूंगा तो साइन को एक बटा कोसेक थीटा लिख सकता हूं दोस्तों, मैं साइन थीटा को एक बटा कोसेक थीटा लिख सकता हूं, और ये हमारे पास में कोसेक थीटा एक दे रखा है, बराबर इसकी वैल्यू पूछी है तो कोसेक थीटा से कोसेक थीटा कैंसिल आउट हो जाएगा। कैसे होगा? क्योंकि ये कोसेक एक के मल्टीप्लाई में है, गुणा में है, तो एक यदि कोसेक थीटा से गुणा होगा तो कोसेक थीटा रहेगा और ऊपर क्या है, कोसेक थीटा है। कोसेक थीटा से कोसेक थीटा कितनी बार भाग जाएगा, एक बार जाएगा, तो इसका मान कितना जाएगा दोस्तों, एक आ जाएगा। बात आ रही है समझ में? इसका राइट आंसर हो जाएगा B is the correct answer हो जाएगा। Cosec theta sine theta dot cosec theta का मान कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। ऐसे यदि डायरेक्टली आपको फॉर्मूला याद है तो आप डायरेक्टली भी कर सकते हो। बात आ रही है समझ में? आगे ध्यान देते हैं दोस्तों, थोड़ा सा आगे बढ़े तो हम आगे थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं इसके बारे में। अगला क्वेश्चन आपके सामने मैं स्क्रीन पर दे रहा हूं दोस्तों, इसका आंसर आप देंगे। अब देखो क्वेश्चन आपके सामने दे दिया मैंने, sec theta dot cos theta.
Sec theta dot cos sorry sec theta dot cos theta का मान क्या होगा, sec theta dot cosec theta का मान क्या होगा। अब देखो करते हैं इसको, sec theta dot cosec theta cos theta, इसकी वैल्यू निकालें तो मैंने आपको एक बात बताई थी दोस्तों कि जो सेक थीटा होता है वो किसका उल्टा होता है, वन अपॉन कोस थीटा होता है। ये होता है कि नहीं होता, मैंने आपको बताया था ना दोस्तों। इसी प्रकार से इसमें भी वो वैल्यू पुट कर दीजिए। यदि मैं सेक को चेंज करूं या कोस किसी एक को चेंज कर लूं तो दिक्कत है क्या यहाँ पर? नहीं दिक्कत है ना, तो मैं किसी एक को चेंज कर लेता हूं। जैसे मैंने सेक को चेंज किया या कोस को चेंज किया तो ये sec theta as it is रहने दो और मैं इसको चेंज करता हूं। इसको चेंज करूंगा तो मैं क्या लिखूंगा, गुणा वन अपॉन सेक थीटा लिख सकता हूं ना कोस थीटा को। कोस थीटा को मैं चेंज करके लिख सकता हूं वन अपॉन सेक थीटा, क्योंकि सेक थीटा बराबर एक बटा कोस थीटा होता है और मैंने आपको यह भी बताया था कि कोस थीटा बराबर वन अपॉन सेक थीटा होता है। आपके डाउट नहीं रहना चाहिए, इसलिए मैं हर चीज बता रहा हूं दोस्तों, तो आप ध्यान से समझिएगा ये किस प्रकार से होते हैं। बात आ रही है समझ में? हाँ, एक एक चीज को समझ लीजिए, आपके क्वेश्चन, हाँ क्वेश्चनों में मिस्टेक नहीं होगी अगर आप ध्यान से समझोगे इन चीजों को। छोटी छोटी चीजें हैं लेकिन ये समझने वाली चीजें हैं दोस्तों, आगे आपके दिक्कत नहीं आएगी। फिर देखो आगे अगर बढ़ते हैं इसमें, तो मैं आपको इसको चेंज कर लिया तो सेक थीटा इससे मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा, एक से मल्टीप्लाई होकर सेक थीटा बच जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा सेक थीटा है, तो इसका भी आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, एक आ जाएगा। ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, या ऐसे याद कर लो सेक और कोस आगे उल्टा जस्ट विपरीत आ जाता है तो उसका आंसर क्या होगा, एक होगा, एग्जैक्टली एक होगा, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगर हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसमें मैंने आपको एक क्वेश्चन और करवाना है, वो देखो क्वेश्चन क्या है, tan theta, tan theta dot cot theta, tan theta dot cot theta का मान क्या होगा, का मान क्या होगा, tan theta dot cot theta का मान क्या होगा। तो मैंने आपको ये क्वेश्चन दिया है, तो आपका मतलब ये हुआ कि आप इनको एक बार सेल्फ करिए दोस्तों, अगर हो जाता है आपसे तो ठीक है, वरना मैं तो करवा रहा हूं बोर्ड पे देखिएगा कि tan theta dot cot theta है तो हम एक को चेंज कर लेंगे, या तो टेन को चेंज कर लो या फिर कोट को चेंज कर लो, दोनों एंगल में से यानी दोनों Trignometry में से किसी एक को चेंज कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। क्या आएगा देखो, मैं टेन को अगर चेंज करता हूं तो मैं दोस्तों ये लिख सकता हूं क्या, देखो मैंने दो चीज बताई, दोनों तरीके से करके बताऊंगा कि यदि टेन थीटा को मैं चेंज करता हूं तो एक बटा कोट लिख सकता हूं, और ये ऊपर कोट थीटा दे रखा है इसलिए cot theta as it is लिख दो, कोट से कोट कैंसिल आउट, क्या बच गया एक। या तो ये बेसिक तरीका है, आप इसे मल्टीप्लाई करके करोगे वो भी आपका तरीका हो सकता है, कोट थीटा बरा कोट थीटा क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। बात आ रही समझ में। एक दूसरा तरीका और है दोस्तों, यहाँ पर ये समझिएगा, वे मैंने आपको एक चीज और बताई थी कि जो टेन थीटा होता है वो टेन थीटा होता है साइन थीटा बटा cos theta. बताया था कि नहीं बताया था भाई? बताया था ना कि टेन थीटा होता है साइन थीटा बटा कोस थीटा, और को थीटा क्या होता है? देखो ये तो हो गया टेन थीटा, और जो को थीटा होता है दोस्तों वो आपका इसका मल्टीप्लाई में लिखोगे कोस थीटा बटा साइन थीटा। बात आ रही समझ में? यदि इस दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो sine theta dot cos theta, नीचे भी sine theta dot cos theta, भाई दोनों अपन, या फिर ऐसे काट दो, कोस से कोस कट गया, साइन से साइन कट गया, क्या बच गया? एक बच गया। एक इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ध्यान से पढ़िएगा और यही चीजें, छोटी छोटी चीजें आपको एग्जाम में ध्यान रखनी रखनी है जिससे आप क्वेश्चन आसानी से कर पाओ। अगला क्वेश्चन देखो, आगे हम चर्चा करते हैं। ये तो आपकी होगी बेसिक बात, Trignometry की जो बेसिक बातें हैं वो आपको ध्यान रखनी है। अगर थोड़ा सा आगे बढ़े Trignometry में एक सारणी करवा देंगे और इसमें से एक एक चीज और होती है दोस्तों, वो चीजें और ध्यान से देखिएगा, वहां पर क्वेश्चन किस प्रकार से पुटअप होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं त्रिकोणमिति में आगे सर्वसमिका की। सर्वसमिकाएं, सर्वसमिकाएं ये बात करते हैं। हाँ देखो हम बात करते हैं सर्वसमिका की, तो सर्वसमिका सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं सर्वसमिकाओं की। तो देखो सर्वसमिकाओं में क्या पूछता है आपको, सर्वसमिकाओं में अगर बात करते हैं जैसे sine square theta plus cos square theta बराबर होता है एक, ये होता है एक सर्वसमिका। इस सर्वसमिका से हम तीन सर्वसमिका बना सकते हैं दोस्तों। वो सर्वसमिका क्या है? देखो sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, तो मैं आपसे बात करता हूं कि जैसे साइन स्क्वायर थीटा बराबर ये कोस स्क्वायर थीटा इधर प्लस में है, उधर जाते किसमें हो जाएगा माइनस में कोस स्क्वायर थीटा। अगर बात करते हैं मैं निकालूं वैल्यू किसकी, कोस स्क्वायर थीटा की, तो कोस स्क्वायर थीटा बराबर क्या आएगा one minus sine square theta. ये तीन सर्वसमिका आपके एक सर्वसमिका से बन गई, यानी कि आपको याद क्या रखना है, आपको याद एक सर्वसमिका रखनी है, इससे आपको तीनों सर्वसमिका याद हो जाएगी इसकी, ये भी हो जाएगी ये भी हो जाएगी, क्योंकि एक सर्वसमिका से बना रहे हैं। क्योंकि जैसे sine square theta plus cos square theta बराबर एक है, तो यहाँ से मैं साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालूंगा तो कोस स्क्वायर को यहाँ से उठा के उधर भेज दूंगा तो one minus cos square theta आ जाएगा। फिर यहाँ से मैं कोस स्क्वायर थीटा की यदि वैल्यू निकालूं, मुझे ये निकालना तो बराबर के इधर में मुझे कोस स्क्वायर रखना है, इसको उठा के उधर भेज दूंगा तो क्या आ जाएगा one minus sine square theta. एक ही सर्वसमिका से तीनों सर्वसमिका बन रही है दोस्तों। अगर बात करते हैं अगली सर्वसमिका की, तो हमारी अगली सर्वसमिका ये रहेगी sec square theta minus tan square theta बराबर एक। ये एक सर्वसमिका है। यहां से मैं एक सर्वसमिका और निकाल सकता हूं, सेक स्क्वायर थीटा बराबर, यहां से मैं सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालूं, यदि यहां से मैं सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालूं तो इस टेन स्क्वायर थीटा को ये माइनस में है उसको उधर भेज दूंगा, ट्रांसफर करूंगा तो ये माइनस का साइन उधर जाते प्लस में हो जाएगा। इसका मतलब क्या है one plus tan square theta. बात आ रही है समझ में? अब देखो अगला क्वेश्चन, जैसे मैं आपको बोल दूं यहां से टेन स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालनी है, किसकी वैल्यू निकालनी है, टेन स्क्वायर थीटा की, तो इस एक को उठा के इधर भेज दो, क्या आ जाएगा sec square theta minus one बराबर आ जाएगा टेन स्क्वायर थीटा।
एक ही सर्वसमिका से मैंने तीन सर्वसमिका बना दी है दोस्तों। इसको भेजना, पक्षांतरण करना जानते होगे मेरे हिसाब से, ऐसा कोई बंदा नहीं होगा जिसको पक्षांतरण करना नहीं आता होगा। पक्षांतरण करना सीख जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। Sec square theta minus tan square theta बराबर एक है। मैं यहां से सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालूंगा तो सेक स्क्वायर थीटा को इधर ही रख दूंगा, वन माइनस ये माइनस का टेन स्क्वायर थीटा दे रखा है, इसको मैं उठा के इधर भेजूंगा तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस में आ जाएगा, one plus tan square theta. यहां से मैं टेन स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालूंगा तो इस एक को उठा के इधर भेज दूंगा तो sec square theta, sec square theta minus इधर जाते ये प्लस में, उधर जाते माइनस में हो जाएगा, sec square theta minus one बराबर टेन स्क्वायर थीटा। बात आ रही समझ में। अगली सर्वसमिका हमारी लास्ट एंड फाइनल सर्वसमिका बची है इसकी। देखो सर्वसमिका क्या है, ये है cosec square theta minus cot square theta बराबर एक। Cosec square theta minus cot square theta बराबर एक। तो यहां से मैं अगली सर्वसमिका बना, बना लेता हूं। मैं निकालूंगा किसकी वैल्यू, कोसेक स्क्वायर थीटा की। तो कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर वन प्लस, ये इधर जाते ही किसमें हो जाएगा, प्लस में, one plus cot square theta. एक तो दोस्तों सर्वसमिका ये हो गई मुख्य रूप से, इस सर्वसमिका के ये पार्ट हो गए तीन, एक पार्ट और बनवा रहा हूं वो देखिएगा। कोट स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालनी है तो कोट स्क्वायर थीटा को यहीं रहने दो और इस एक को उठा के इधर भेज दो, क्या आएगा, कोसेक स्क्वायर थीटा प्लस का है, इधर आते माइनस का माइनस वन आ जाएगा और ये एक सर्वसमिका और हो गई। अब देखो ये सर्वसमिका तो आपको याद करनी है, या तो डायरेक्ट पूछ लेगा, यदि डायरेक्ट नहीं पूछता है तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन किस प्रकार से पूछता है। एक क्वेश्चन और देखिएगा दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं थोड़ा सा क्वेश्चन किस प्रकार से पुटअप होता है, पूछता है, वो आपको समझना है इसमें। देखो प्रश्न क्या पूछता है, देखो प्रश्न आपको यह भी पूछ सकता है, साइन स्क्वायर अड़सठ degree plus cos square अड़सठ डिग्री बराबर, या फिर इसको ये पूछ लो, क्या पूछेगा, का मान क्या है, सॉल्यूशन। इसका देखो सॉल्यूशन किस प्रकार से करेंगे हम। देखो sine square theta plus cos square theta मान ले भाई, देखो सेम दे रखा है यहाँ पर, ये भी थीटा दे रखा है, ये भी थीटा दे रखा है, मान लेते हैं थीटा है, ये भी थीटा, मान लेते क्या होता है थीटा, ये भाई ये मान दे दिया अड़सठ डिग्री, ये थीटा की वैल्यू दे दी है, लेकिन आपको पता होना चाहिए दोनों एंगल बराबर है। यहाँ पर 68 डिग्री दे रखा है, यहाँ पर भी 68 डिग्री दे रखा है, अड़सठ डिग्री दे रखा है, यानी साइन स्क्वायर अड़सठ degree plus cos square अड़सठ डिग्री का मतलब क्या हुआ, मैं ये मान लूं कि sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है दोस्तों, एक होता है। लेकिन यहां पर ये थीटा न देकर थीटा की वैल्यू दी है कितनी, अड़सठ डिग्री, यानी साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू दी है, कोस स्क्वायर थीटा, दोनों थीटा सेम है। यदि इस दोनों थीटा सेम है तो मेरे दोस्तों ध्यान रखिएगा क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर इसकी वैल्यू आ जाएगी कितनी, एक, क्योंकि आपको पता है कि sine square theta plus cos square theta की वैल्यू होती है एक। तो आपको पता होना चाहिए, यहाँ पर थीटा देते ही आप कंफ्यूज हो जाओगे कि अड़सठ डिग्री की वैल्यू क्या होगी। अरे मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर एक चीज समझिएगा, यहाँ पर थीटा दोनों यदि इक्वल है, साइन स्क्वायर थीटा, ये थीटा और कोस स्क्वायर में जो थीटा दे रखा है, यदि ये दोनों इक्वल होता है तो उस दोनों की वैल्यू क्या होगी, एक होगी।
ये आप डायरेक्टली सर्वसमिका से याद रख सकते हो। Sine square theta plus cos square theta की वैल्यू कितनी होती है, एक होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो थीटा दे रखा है और ये जो थीटा दे रखा है दोनों इक्वल है, बराबर है, तो थीटा इस दोनों सर्वसमिका बन जाएगी और सर्वसमिका की वैल्यू क्या होगी, sine square theta plus cos square theta बराबर आपको पता है यदि एक है तो इसकी वैल्यू मान क्या हो जाएगा दोस्तों, एक हो जाएगा। घबराने की जरूरत नहीं है, आपको ऑप्शन देख के वहां घबरा जाओगे, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न जैसे मैंने दे दिया, मैंने दिया है वन प्लस टेन स्क्वायर बहत्तर डिग्री का मान क्या होगा। देखो वन प्लस टेन स्क्वायर बहत्तर डिग्री का मान क्या होगा, तो यहां पर आप एक चीज समझिएगा दोस्तों, वो चीज क्या है, वो मेथड क्या है। देखो यहां पर हमें दे दिया एंगल बहत्तर डिग्री, तो हमें पता नहीं कि बहत्तर डिग्री का एंगल क्या होगा। तो आप यहां पर एक सर्वसमिका आपको जानते होंगे मेरे हिसाब से कि सेक स्क्वायर थीटा, मैंने लिखा ही भी थी, सेक स्क्वायर थीटा बराबर होता है one plus tan square theta. ये एक सर्वसमिका आपको पता होनी चाहिए, ये मेरे हिसाब से मैंने लिखा ही अभी आपको याद होगी होगी। अगर देखो याद नहीं होता है तो आप क्या करोगे, एक बार प्रैक्टिस करोगे इनकी, बार बार लिखोगे तो आपको ये एंगल याद हो जाएंगे, किस प्रकार से फॉर्मूले बनते हैं, कैसे याद करना है इनको, लिखोगे तब पता चलेगा, और लिख लिख के याद करोगे। भाई मैथ हमेशा लिख के ही मिलाई जाती है, रफ रजिस्टर रखो साथ में एक। हाँ आगे देखो, जैसे मैंने लिख दिया कि वन प्लस टेन स्क्वायर बहत्तर डिग्री, तो इसका मान आपको पता है कि ये सर्वसमिका क्या कहती है कि सेक स्क्वायर थीटा बराबर होता है one plus tan square theta. तो आपको पता है यहाँ पर वन दे रखा है, टेन स्क्वायर थीटा दे रखा है, इसको आप क्या मानोगे, अभी फिलहाल के लिए थीटा है, ठीक है। तो आपको पता है कि भाई ये भी सेक स्क्वायर की वैल्यू आएगी, सेक स्क्वायर, वहां पर ऑप्शन में आपको सेक स्क्वायर थीटा भी दे रखा होगा और सेक स्क्वायर बहत्तर डिग्री भी दे रखा होगा, तो आपको बहत्तर डिग्री आंसर करना है क्योंकि आपको टेन स्क्वायर में बहत्तर डिग्री दे रखा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर बहत्तर degree is the correct answer हो जाएगा दोस्तों। ये चीजें आपको छोटी छोटी चीजें ध्यान रखनी है, आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा कभी, ठीक है। आगे देखो, अगर मैं आपको एक क्वेश्चन और दे दूं, ये सर्वसमिका याद हो गई ना आपको, तो आपकी दिक्कत ही नहीं आएगी। मैंने आपको दिया है कि कोसेक स्क्वायर, कोसेक स्क्वायर पंद्रह degree minus cot square पंद्रह डिग्री का मान क्या होगा। देखो क्या कह रहा है कि cosec square पंद्रह degree minus cot square पंद्रह डिग्री का मान कितना आएगा। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था एक फौजी सर्वसमिका याद रखिएगा, सर्वसमिका से क्वेश्चन यही बनेगा ज्यादातर, तो cosec square theta minus cot square theta बराबर होता है एक। ये आपको मैंने एक बात बताई दी, इसलिए आपको ये भी याद रखना है यदि दोनों थीटा इक्वल दे रखे हैं तो आप सर्वसमिका ही का ही क्वेश्चन है। बात आ रही समझ में? तो आप इसकी वैल्यू कितनी रखोगे, आपको पता है सर्वसमिका में क्या है वैल्यू इसकी एक, यदि थीटा इक्वल है तो सर्वसमिका ही है। बात आ रही समझ में? अब देखो इसमें लेवल से क्वेश्चन किस प्रकार से पूछता है, या फिर लेवल का अगर थोड़ा सा अपडेटेड क्वेश्चन पूछेगा वो किस प्रकार से पूछेगा, देखिएगा। एक क्वेश्चन और देता हूं मैं आपको, वो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है Sine square theta plus cos square theta बटा थीटा की जगह वैल्यू चेंज कर देगा, थीटा की जगह वैल्यू चेंज कर देगा, या फिर ऐसे ही लिख दो थीटा बटा, या फिर आपको नीचे देगा cosec square theta minus cot square theta, इसका मान क्या होगा, का मान क्या होगा। देखो आपको बताया कि sine square theta plus cos square theta क्या होता है, एक होता है। आपको बताया कि cot square theta plus minus cot, sorry cosec square theta minus cot square theta बराबर एक होता है, तो एक बटा एक की वैल्यू कितनी आएगी, एक आएगी। ये पता है तो ही कर पाओगे, वरना नहीं कर पाओगे, वहां पर कंफ्यूज हो जाओगे आप। तो इसलिए यह ध्यान रखना, वहां पर यह भी ऐसे भी कर सकता है, क्वेश्चन को कैसे पुटअप कर सकता है, जैसे उसने दे दिया कि साइन स्क्वायर पंद्रह डिग्री प्लस कोस स्क्वायर पंद्रह डिग्री बटा कोसेक स्क्वायर बासठ डिग्री माइनस कोट स्क्वायर बासठ डिग्री, ये ऐसे दे दिया तो भी कंफ्यूज हो जाओगे कि यार ये ऐसे कैसे एंगल आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर समझने की कोशिश करना आप कि यदि दोनों में थीटा इक्वल है तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, एक आएगी। नीचे इस दोनों का एंगल बराबर है तो इसकी वैल्यू एक आएगी, एक बटा एक यानी एक। ये चीजें ध्यान रखनी है, ये छोटी छोटी चीजें हैं लेकिन आपके माइंड में घुसा लो इन चीजों को, आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। ये हमारा वादा है दोस्तों। यानी हम यहाँ पर जो मैटर दे रहे हैं वो मैटर आपके लिए फुल है। अब आप प्रैक्टिस करोगे तो ही आपको पता चलेगा, ऐसे तो मेरे हिसाब से पता नहीं चलेगा क्या क्या पढ़ा रहे हैं गुरु। देखो प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस करना जरूरी है भाई। मैथ क्या होती है, मैथ प्रैक्टिस से ही आती है। मैथ की वो आप जितना प्रैक्टिस करोगे उतनी आपकी बढ़िया होगी। हाँ अब देखो आगे बढ़ते हैं हम। आगे हमारा ये थोड़ा सा ये सीक्वेंस में हमने पढ़ा है, जैसे हमने दो मीटर दो टाइप की है, अब हमारा टाइप बचेगा। जैसे एक तो सारणी से संबंधित क्वेश्चन आता है, सारणी से संबंधित क्वेश्चन आता है, वो सारणी बनाते हैं पहले तो, और सारणी में जितने भी थीटा है उन थीटा की वैल्यू या मान कितना होता है वो मान चेक करते हैं, उनके बारे में चर्चा करते हैं। देखिए हम बनाते हैं, आपको बनवाते हैं सारणी, ध्यान रखिएगा दोस्तों। सारणी बनाने से देखो हम पहले तो छह थीटा लिख लेते हैं, सारणी को ध्यान रखिएगा, सारणी को याद करना है दोस्तों, और सारणी को यहीं पर याद करवा देंगे, दिक्कत ही नहीं है कोई। देखो सबसे पहले हम यहां पर लिख लिए छह theta, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta. अब हम सारणी बनाते हैं इनकी। हमने पता है कि पहले जीरो डिग्री था, आएगा फिर तीस डिग्री, फिर पैंतालीस डिग्री, फिर आएगा साठ डिग्री, फिर आएगा नाइन्टी डिग्री। देखो याद कैसे करना है, यहाँ पर आपको रटना नहीं है, एक बार समझना है सारणी को पूरी को ध्यान से, फिर यहाँ से क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाता है वो भी समझना है ध्यान से। देखो अब देखो आपको एक बात बताता हूँ, यहाँ पर एक राज की बात है, बहुत बढ़िया समझने वाली बात है।
कि आप जैसे कोई रूम में रहते हो या फिर आप किसी मान लो बाहर गए हो और किसी रूम में या फ्लैट में आपने कुछ जहाँ पर रहने की व्यवस्था कर रखी है वहाँ पर आप रह रहे हो, तो एक दूध वाला आता है और ये बोलता है कि आप हमारे से दूध ले लो, किराए वो तो हम दूध लेते हैं ना, अच्छा, मतलब अपने यूज, यूज के लिए, तो वो कहता है कि आप मेरे से दूध ले लो। तो पहले वो कहता है, आता है तब तो हमें कुछ देता नहीं है, मान लेते हैं वो क्या देगा, पहले आते ही हमें मान लेते हैं हमने कुछ नहीं लिया, पहले दिन आया हमने कुछ नहीं लिया, मतलब जीरो ले लिया। फिर जैसे ही दूसरे दिन हो रहा है कि यार कुछ तो कुछ लो, तो हम कहेंगे भाई तेरी इतनी इच्छा हो रही है तो पाव दूध दे दे। पाव बोलते हो, अरे मतलब होता है एक का चौथा हिस्सा, एक का चौथा हिस्सा होता है पाव, यानी एक बटा चार दे दो भाई। देखो समझने के लिए बता रहा हूँ, एक बार ध्यान से समझिएगा इसको, ये चीजें बहुत छोटी है लेकिन समझने वाली बहुत चीजें शानदार चीजें है कि भाई मैंने उसको बोला कि वो पहले दिन आया तो हमें क्या दिया, हमने कुछ नहीं लिया, जीरो ले लिया। पर जब वो दूसरे दिन आया तो हमने बोला कि भाई एक चौथाई भाग दे दे, हम टेस्ट करके फिर आपको बता देंगे। बात आ रही समझ में? फिर वो दूसरे दिन आता है, तीसरे दिन आ गया भाई, अब तीसरे दिन आएगा तो हम बोलेंगे भाई ठीक था तेरा रेस्पॉन्स, आधा किलो दे जा, यानी पहले दिन आया तो जीरो, फिर बढ़े तो, तो पाव दे जा टेस्ट करने के लिए, फिर तो हमने कहा भाई ठीक है तेरा आधा किलो दे जा, फिर, फिर आधा किलो के बाद में भाई जैसे बढ़ा तो उसने बोला कि भाई जैसे तीन पाव कर दे, यानी कि थोड़ा सा और लेवल बढ़ा दे, मतलब आधा किलो की जगह तीन पाव दे दे। फिर हमने बोला कि भाई तेरा दूध बढ़िया है, फिर तू एक किलो दे जा, फिर वो एक किलो देने लगे। अब देखो ये इसकी वैल्यू नहीं होगी। अब मैं क्या करूंगा, इनका सबका रूट कर दूंगा, इसका भी रूट कर दूंगा, इनका भी रूट कर दूंगा, इनका भी रूट कर दूंगा, इसका भी रूट कर दूंगा, इसका भी रूट कर दूंगा। अब देखो यहां से वैल्यू निकल कर क्या आएगी हमारे, जीरो का अगर रूट करते हैं तो दोस्तों आपको पता ही है कि भाई जीरो का चाहे रूट करो चाहे स्क्वायर करो, जीरो ही वैल्यू आनी है। तो मैंने इसका रूट किया जीरो को तो जीरो ही वैल्यू आई, लेकिन मैंने इसका रूट किया तो क्या आई मेरे पास वैल्यू निकल कर, वो चीज समझिएगा। यहाँ पर देखो, यहाँ पर वो चीज छोटी है लेकिन समझने के लिए बहुत बड़ी चीज है कि जैसे मैंने इसका रूट किया तो नीचे वाली जो संख्या है चार, तो मैं रूट एक का रूट करूंगा तो एक आ जाएगी और रूट नीचे चार, क्योंकि मैं इसमें ऐसे कर सकता हूँ रूट एक बटा रूट चार, ये ऐसे कर सकता हूँ ना। तो मैंने एक का रूट किया तो मेरे पास वैल्यू निकल कर आई एक। फिर जैसे मैंने रूट चार किया, चार का रूट किया तो मेरे सामने संख्या निकल कर आई एक बटा दो, यानी दो का रूट क्या होगा, सॉरी चार का रूट क्या होगा, दो होगा। फिर मैंने इसको तो यहाँ पर सिस्टम सेट कर लिया, तो फिर अगला क्या होगा, फिर जैसे मैंने इसको अलग अलग किया तो एक का रूट करूंगा तो एक और ये रूट दो है, रूट दो का रूट दो ही रह जाएगा भाई, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी एक बटा रूट दो, ऐसे याद करना। फिर जैसे अगली वैल्यू निकाली तो मैं इसको चेंज किया तो रूट तीन का तो रूट तीन और रूट चार की वैल्यू कितनी आ जाएगी दो, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी रूट तीन बटा दो। ये समझने वाली चीजें हैं, थोड़ा सा गौर से समझिएगा, ये छोटी चीजें हैं लेकिन समझने वाली चीजें हैं, तो ध्यान से समझना। इस रूट एक की वैल्यू एक, यहां पर चीजें समझ में आ गई। अगर आपने एक त्रिकोणमिति साइन थीटा की यदि पूरी सारणी निकाल ली तो इस एक सारणी से आप प्रत्येक त्रिकोणमिति का मान निकाल सकते हैं, यदि आपको याद नहीं है तो भी। अब देखो कैसे निकालेंगे, वो मान आपको पता होना चाहिए, वो कैसे निकालेंगे हम मान, वो देखिएगा। वो मान ऐसे निकलेगा दोस्तों, हमें पता है कि साइन थीटा की वैल्यू साइन जीरो का मान जीरो और तीस का मान एक बटा दो होता है, पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो होता है और साठ डिग्री का मान रूट तीन बटा दो होता है और नब्बे डिग्री का मान होता है एक। तो हम कोस थीटा के यदि मान निकालेंगे तो कोस थीटा को छाप दो आप, इसका उल्टा क्या करो दो, इसका उल्टा यानी उसका नब्बे देर का इस उल्टी सीरीज लिख दो एक, यहां पर लिख दो रूट तीन बटा दो, इसको वहां से इधर से इधर लिख दो, उल्टा लिख दो, फिर एक बटा रूट दो, फिर लिख दो इसको एक बटा दो और इसको लिख दो जीरो। ये बात समझ में आ गई होगी। तो हम आगे बढ़ते हैं, आगे हम बढ़े, आगे हम बढ़े तो हम टेन थीटा की वैल्यू निकालेंगे। टेन थीटा का मान कैसे निकलेगा, लेकिन आपको मैंने एक चीज बताई थी कि टेन थीटा बराबर होता क्या है। मैंने आपको बताया था कि टेन थीटा बराबर, टेन थीटा बराबर एक चीज बताई कि साइन थीटा बटा कोस थीटा होता है। यदि थीटा सेम है तो साइन थीटा बटा कोस थीटा का मान क्या आएगा, टेन थीटा। यदि हमें जीरो डिग्री का मान चाहिए तो साइन जीरो बटा साइन कोस जीरो कर दो और वो किसका मान आ जाएगा, टेन जीरो का मान आ जाएगा। यदि मैं जीरो में एक का भाग देता हूं, जीरो में यदि किसी संख्या का भाग देता हूं तो क्या आएगा, जीरो आएगा। जीरो में किसी संख्या का भाग देने पर क्या आएगा दोस्तों, जीरो आएगा। फिर यदि मैं एक बट्टा दो में रूट तीन बट्टा दो का भाग देता हूं, यहां पर देख के देख लीजिए दोस्तों, आपको यदि ये से थोड़ा सा कंफर्म नहीं हो रहा है तो देखो क्या होगा कि एक बटा दो में मैं भाग देता हूं रूट तीन बटा दो का, तो ये इससे मल्टीप्लाई होता है और ये ऊपर वाला नीचे वाले से मल्टीप्लाई होता है, तो क्या होगा दो बटा ये नीचे दो गुणा हो जाएगा किससे, रूट तीन से, ये वैल्यू आ जाएगी, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, एक बटा रूट तीन बच जाएगा, तो इसका मान क्या आ जाएगा, एक बटा रूट तीन आ जाएगा। बात आ रही है समझ में। अगर हम बात करते हैं थोड़ा सा आगे बढ़े तो मैं यदि टेन पैंतालीस डिग्री की वैल्यू निकालूंगा तो आपको पता है कि साइन पैंतालीस डिग्री बटा कोस पैंतालीस डिग्री, आपको पता है कि एक बटा रूट दो में एक बटा रूट दो का भाग दूंगा तो मेरे पास क्या आने वाला है, सेम संख्या में सेम संख्या का भाग देने पर क्या आएगा, एक आएगा, तो इसका मान कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। आगे देखो, अगर आगे बात करते हैं हम इसमें, मैं वैल्यू निकालूंगा किसकी, टेन साठ डिग्री की, तो मैं भाग किसका दूंगा, साइन साठ बटा को साठ का भाग दूंगा, यानी रूट तीन बटा दो में भाग दूंगा एक बटा दो का, तो मेरे पास वैल्यू क्या निकल जाएगी, जैसे भाग दोगे रूट तीन बटा दो बटा एक बटा दो, ये बीचे बीच वाला गुणा होता है और ऊपर से नीचे वाला गुणा होता है, क्या होगा टू रूट तीन बटा दो, यानी दो से दो कैंसिल आ जाएगा, बच गया क्या रूट तीन, तो यहाँ पर वैल्यू क्या आ जाएगी रूट तीन। याद रखना इन चीजों को, छोटी छोटी चीजें हैं लेकिन बहुत बड़ी चीजें निकलती है ये बाद में, ठीक है। यदि मैं एक में जीरो का भाग देता हूं, यानी किसी संख्या में जीरो का भाग देने पर आपको पता होना चाहिए इन्फिनिटी आता है, यानी किसी संख्या में जीरो का भाग देने पर इन्फिनिटी आता है, लेकिन जीरो में किसी संख्या का भाग देने पर क्या आएगा, जीरो आएगा। आगे बात करते हैं हम, हमने किसकी वैल्यू निकाल दी, टेन की।
अब टेन की हमने वैल्यू निकाली है तो आगे की वैल्यू निकालेंगे। इसको उल्टा लिख दो कोट में, इन्फिनिटी आ गया, इसको उल्टा लिख दिया रूट तीन आ गया, फिर एक आ गया, फिर ये वन अपॉन रूट तीन आ गया और इसकी वैल्यू कितनी आ गई, जीरो आ गई। बात आ रही है समझ में, ये इसका उल्टा हो गया। अब एक चीज और समझनी है दोस्तों, यहाँ पर हमने तो चार थीटा का तो निकाल दिया है। अब मैं अगली बात करता हूं इनमें, अगली बात करता हूं तो देखो सेक थीटा की वैल्यू निकालनी है। सेक थीटा बराबर क्या होता है, वन अपॉन कोस थीटा। इनका उल्टा कर दो, कोस वाला का उल्टा, एक का उल्टा किया एक आ गया, इसका उल्टा किया दो बटा रूट तीन आ गया। क्योंकि मैंने आपको एक चीज बताई है, वो चीज समझना, यहां पर मैं उल्टा क्यों कर रहा हूं, ये बात किसी के भ्रम में है तो ये यहां पर समझ लेना भाई, है ना। देखो भ्रम में रही तो फिर मामला गोल हो जाएगा, भ्रम में नहीं रखना है, डाउट क्लियर यहां पर यही कर लेना है। देखो मैं आपको बताता हूं, सेक थीटा बराबर मैंने आपको लिखा था कि सेक थीटा बराबर होता है वन अपॉन कोस थीटा, यानी कोस थीटा का उल्टा क्या हो जाएगा, सेक थीटा हो जाएगा। तो यहां पर जो कोस थीटा की वैल्यू दे रखी है वो इसकी उल्टी हो जाएगी। यहां पर समझना है भाई, ऐसे नहीं करोगे फिर भाई जैसे गुरुजी साइन थीटा की ये वैल्यू दे रखी है तो कोस थीटा की आपने उल्टी क्यों की, अरे ये समझने की चीजें हैं, ये सारणी बनानी है हमने, इसलिए वैल्यू होती है इनकी। बात आ रही समझ में। अगर बात करते हैं इनमें, हम इसका उल्टा कर दिया, ये आ गया। फिर आगे देखो जैसे सेक थीटा 45 डिग्री का मान किया तो इसका रूट दो, रूट दो, यानी एक बटा रूट दो का उल्टा किया, यानी एक बटा रूट दो हमारे सामने क्या दे रखा था, एक बटा रूट दो, इसको उल्टा करेंगे तो क्या आएगा, रूट दो। इसका मतलब क्या हुआ, एक लिख देते हैं, यदि एक के नीचे एक माना, इससे एक से गुणा, ये इससे गुणा, ऊपर वाला नीचे से, तो रूट टू बच जाएगा, नीचे एक बच जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं, एक का भाग देंगे तो वही आना है रूट टू। फिर आगे देखो हमने क्या कि एक बटा दो का उल्टा करेंगे क्या आएगा, दो। जीरो का उल्टा करेंगे, जीरो का उल्टा का मतलब क्या हुआ, जीरो को उल्टा का मतलब यह है कि जीरो का उल्टा का मतलब एक का भाग दे देंगे जीरो में, सॉरी एक में भाग दे देंगे जीरो तो क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी आ जाएगा। क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी। आगे देखो इसका उल्टा कर दो फिर वापस सेम ही आ जाएगा, क्या आ जाएगा, हाँ जीरो का उल्टा करोगे तो क्या आएगा, देखो एक बार जीरो का यदि उल्टा करोगे आप, जीरो का बाद इन्फिनिटी आएगा भाई, ठीक है। हाँ अब इसको उल्टा लिख दो, इन्फिनिटी दो रूट दो आ जाएगा, दो बटा रूट तीन आ जाएगा, फिर आ जाएगा एक। ये ध्यान रखिएगा, ये सारणी बन गई आपके कंप्लीटली त्रिकोणमिति की, और ये सारणी आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और कारगर साबित होने वाली है जब आप इसको याद करोगे। और फिर मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन करवाने वाला हूँ इनका, तो ये सारणी छाप लीजिए, ये सारणी आपको याद रखनी है, और सारणी याद करोगे तो ही मामला बैठेगा भाई, आगे के क्वेश्चन हो पाएंगे। हाँ हाँ आगे देखो, आगे बढ़ते हैं इन हम अगले क्वेश्चनों पर। इनमें क्वेश्चन किस प्रकार से पुटअप होता है वो देखते हैं। देखो क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाता है, जैसे इसमें क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि साइन थीटा प्लस, सॉरी यहाँ पर देखो ये क्या पूछेगा, क्या पूछेगा कि साइन 45 डिग्री साइन 45 डिग्री प्लस कोस 45 डिग्री का मान क्या होगा। ये मैंने थोड़ा सा आपके बढ़िया प्रश्न पूछा है। फिर एक जैसे कोट 60 डिग्री का मान क्या होगा, या आपको पूछ सकता है साइन 90 डिग्री का मान, या पूछ सकता है क्वेश्चन किस प्रकार से। देखो ये मैंने नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन बताया। अब देखो पहले क्वेश्चन को हम करते हैं, हमने क्वेश्चन पूछा है कैसे करेंगे। देखो साइन 45 डिग्री, और आपको पता है कि साइन 45 डिग्री का मान क्या होता है। आपको याद रखोगे कि साइन जो है वो 45 डिग्री का मान एक बटा रूट दो होता है। क्या होता है? साइन 45 डिग्री का एक बटा रूट दो मान होता है। एक मिनट, हाँ, साइन 45 डिग्री का मान कितना होता है? एक बटा रूट दो। तो आप डायरेक्ट पुट कर दोगे एक बटा रूट दो, यहां पर इसमें पुट करोगे तो एक बटा रूट दो आ जाएगा। बात आ रही समझ में? फिर मैंने लिखा प्लस कोस 45 डिग्री का मान कितना होता है? कोस 45 डिग्री का आपको पता है कि वन अपॉन रूट टू होता है। अब इसका सोल्व करना कोई हार्ड की बात नहीं है, अब सोल्व कर लो इसको। देखो इसको सोल्व कैसे करते हैं भिन्न वाली संख्या को, कि जैसे एक बटा रूट दो आ गया, एक बटा रूट दो प्लस में है तो एक बटा रूट दो। जैसे मैंने इसको एलसीएम लिया, क्या आया? एलसीएम आएगा रूट टू। एलसीएम जानते हो लेना, एलसीएम वाला चैप्टर हो गया होगा, नहीं होगा तो आप देख लेना कि करवा देंगे अभी। जैसे रूट टू और नीचे रूट टू है तो सेम संख्या है, ऐसी संख्याएं एलसीएम लेते हैं जिसमें रूट टू का भी भाग चला जाए और इस रूट टू का भी भाग चला जाए, यानी नीचे वाली प्रत्येक संख्या का इसमें भाग जाए तो वो कॉमन संख्या होती है, वो होता है हमारा एलसीएम। हमने एलसीएम लिया रूट टू। अब जो रूट टू है इसका भाग देंगे, रूट टू में कितनी बार जाएगा? एक बार, यानी जो नीचे वाली संख्या होती है उसका भाग देते हैं इसमें, कितनी बार गया? एक बार गया। और जो हमारे भागफल आता है उसको क्या करते हैं? गुणा करते हैं। एक को एक से गुणा किया, क्या आया? एक, प्लस रूट टू का भाग देंगे किसमें? रूट टू में कितनी बार गया? एक बार, और एक को एक से गुणा किया, एक आया, तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगी? Two upon root two, two upon root two आ जाएगा। अब मैं इसको अगर सोल्व करता हूं, इसको मैं सोल्व करता हूं आगे, जैसे मेरे पास वैल्यू आई है टू अपॉन रूट टू। अब रूट टू नीचे से हटाएंगे तो रूट टू ऊपर गुणा कर देंगे और नीचे भी क्या कर देंगे? रूट टू गुणा कर देंगे। ये रूट टू रूट टू गुणा होकर क्या आ जाएगा? ऊपर तो टू रूट टू आ जाएगा, क्योंकि रूट टू से रूट टू गुणा हो जाएगा। देखो दो रूट टू से गुणा होगा तो टू रूट टू अपॉन नीचे क्या आएगा? रूट टू से रूट टू गुणा किया तो हमारे पास रूट से रूट कैंसिल हो गया, दो को इस, क्योंकि दो को चार से गुणा हो जाएगा रूट टू। देखो दो रूट टू रूट टू गुणा हुआ तो चार, रूट टू चार, भाई रूट चार आ जाएगा। रूट चार की वैल्यू कितनी होती है? दो। फिर दो से दो कैंसिल आउट, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? रूट टू आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में दे रखा होगा। ऐसे क्वेश्चनों को सोल्व करते हैं, इनको कैलकुलेशन है सोल्व करना आपको आना चाहिए, और सारणी अगर आपको याद है तो आप चुटकियों में सॉल्व कर सकते हो, ये हमारा वादा है। अब देखो अगर बात करते हैं यहाँ पर ये छोटा सा क्वेश्चन पूछा है कि कोट साठ डिग्री का मान क्या आएगा, और आपको पता है कि कोट साठ डिग्री का सारणी में आपकी वैल्यू दे रखी थी कि कोट जो दे रखा है उस कोट का जो साठ डिग्री है उसका मान आपको पता है कि वन अपॉन रूट तीन है, तो इसका मान डायरेक्ट आप छाप दोगे कितना आएगा? One upon one upon root three था ना, one upon root three, one upon root three आ जाएगा। क्या आ जाएगा? One upon root three is the correct answer हो जाएगा भाई, डायरेक्ट याद रख लो आप, ठीक है। आगे बात करते हैं, Sine 90 degree, sine 90 degree का मान कितना होता है दोस्तों, ये साइन 90 डिग्री का मान होता है एक। ये भी आपको याद रखना है। इस प्रकार से सारणी को अगर बार बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको सारणी याद हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? अब देखो सारणी से इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं, थोड़ा सा अगर लेवल से क्वेश्चन पूछे तो किस प्रकार से पूछेगा, देखो थोड़ा सा लेवल अपडेट करते हैं क्वेश्चन का। देखो यहाँ तक वैसे तो इतना ही लेवल पूछेगा, लेकिन अगर लेवल से पूछ ले तो जैसे मैं आपको एक क्वेश्चन करवा रहा हूं कि जैसे मैंने दे दिया कोट 45 डिग्री बट्टा साइन 60 डिग्री, या साइन इसमें लिख लो साइन नाइन्टी, नाइन्टी डिग्री का मान क्या होगा, कि कोट 45 डिग्री बटा साइन 90 डिग्री का मान क्या होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि कोट 45 डिग्री जो है उसका मान होता है दोस्तों एक, कितना होता है एक, और आपको पता है कि साइन 90 डिग्री का मान कितना होता है एक, तो इसका मान कितना आ जाएगा एक। अगर थोड़ा सा क्वेश्चन और लेवल से पूछे तो आपको ध्यान रखना है साइन 45 डिग्री प्लस कोस 45 डिग्री बट्टा साइन, साइन की जगह मैं चेंज कर दूं जैसे कोट 45 डिग्री, ये क्वेश्चन पूछ लिया मान लो, तो इसका क्वेश्चन को सोल्व कैसे करोगे, इसमें आपको पता है वैल्यू पुट करनी है डायरेक्ट, तो आप वैल्यू पुट कर दो, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। आपको पता है कि जैसे साइन 45 डिग्री का मान होता है one upon root two plus cos पैंतालीस डिग्री का मान होता है one upon root two upon नीचे आपको पता है कि कोट 45 डिग्री का मान कितना होता है एक होता है, तो फिर वही सिचुएशन बन गई वापस, एक का तो कोई मतलब नहीं है नीचे, एक का भाग दे दो वही सिचुएशन आने वाली है। तो one upon root two plus one upon root two, इसको सोल्व करोगे तो नीचे रूट टू कॉमन आ जाएगा, वही चीज समीकरण बन गया हमने किया था पहले, रूट टू एक एक प्लस कितना आएगा टू अपॉन रूट टू, इसको वापस रूट टू बटा रूट टू करेंगे तो आपको पता है क्या आएगा रूट टू, इसका आंसर आएगा। बात आ रही है समझ में, रूट टू आंसर आ जाएगा। इस प्रकार से ये सारणिक, जो सारणिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके सबसे ज़्यादा। अब बात करते हैं कि आपको एक चीज़ और पता होनी चाहिए कि जैसे त्रिकोणमिति ये होता है समकोण त्रिभुज, इसमें त्रिकोणमिति का क्वेश्चन और क्या पूछ सकता है। ये 90 डिग्री का एंगल होता है, ये सामने वाली भुजा कर्ण होती है। तो यहाँ पर देखो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, वो ये रखनी है लाल बट्टा कक्का वाला मैटर। आपने पढ़ा होगा छोटी टेंथ क्लास में, लगभग नाइन टेंथ क्लास में है लाल बट्टा कक्का। देखो लाल बट्टा क्या हो, कक्का होता क्या है, यहाँ पर ये चीज़ें पहले बतानी होती है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि वो थोड़ी सी चीज़ें हमने पहले बताई है, वो नहीं बताई, इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि लाल बट्टा कक्का जो मैटर है साइन थीटा बराबर क्या आएगा, लंब बट्टा कर्ण आ जाएगा। उसके बाद में कोस थीटा, कोस थीटा बराबर क्या आ जाएगा दोस्तों, आधार बटा कर्ण, यानी कि साइन थीटा पहला थीटा होता है साइन थीटा, तो साइन थीटा में हमारा लंब बटा कर्ण आ जाएगा, कोस थीटा में आधार बटा कर्ण आ जाएगा, और टेन थीटा में क्या आ जाएगा, लंब बटा आधार आ जाएगा। तो यहां पर आ जाएगा टेन थीटा, टेन थीटा बराबर क्या आ जाएगा, लंब बटा आधार। ये लंब होता है, ये आधार होता है, ये कर्ण होता है। ये चीज तो आपको पता है, मैंने आपको पहले बता दी है कि साइन थीटा बराबर क्या होगा, लंब बटा कर्ण। कोस थीटा बराबर क्या है, आधार बटा कर्ण। टेन थीटा बराबर क्या है, लंब बटा आधार। बात आ रही समझ में। अब देखो यहां पर एक चीज और सीखने को मिलेगी आपको, वो चीज ये है कि साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण होता है, लंब बटा कर्ण होता है। कोस थीटा बराबर साइन थीटा पर क्या होगा, लंब बटा कर्ण। तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर अगर बात करते हैं हम, यहाँ पर यदि साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण है तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर कोसेक थीटा, कोसेक थीटा बराबर क्या आ जाएगा, क्योंकि साइन थीटा कोसेक थीटा का उल्टा होता है, तो कोसेक थीटा बराबर क्या आ जाएगा, इसका उल्टा कर दो कर्ण बटा लंब आ जाएगा। बात यहाँ से आपको ये चीजें छोटी लग रही होगी, लेकिन सबसे बड़ी चीजें हैं। अगर आप बेसिकली तरीका यही है, अगर यहाँ से आप सीख जाओगे तो आगे आपकी दिक्कत नहीं आएगी। आगे बात करते हैं जैसे सेक थीटा की। सेक थीटा किसका उल्टा होता है, सेक थीटा उल्टा होता है कोट थीटा का, तो one upon cot theta, cot theta का उल्टा कर दो कर्ण बटा आधार। ये आपके दोनों निकल के आगे, भाई ये तो साइन से आगे निकल गए और ये आ गया कोस से निकल गए। आगे बात करते हैं टेन थीटा की, तो टेन थीटा बराबर यदि लंब बटा आधार है, टेन थीटा बराबर लंब बटा आधार है, तो यहां पर हम निकाल सकते हैं कोट थीटा के वैल्यू, कोट थीटा बराबर क्या आएगा, आधार बटा लंब। ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। अब इसमें क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाता है वो चीजें आपको यहां पर डिक्लेयर करता हूं मैं आगे। यहां पर वो चीज सीखनी है कि क्वेश्चन पूछा गया कि साइन थीटा बराबर, साइन थीटा बराबर, साइन थीटा बराबर आपको पता है कि जैसे मैंने दे दिया तीन बटा पांच, तो आपको मान निकालना है। यदि क्वेश्चन किस प्रकार से पूछेगा साइन थीटा बराबर, यदि साइन थीटा बराबर ये है तो, तो कोट थीटा का मान, कोट थीटा का मान क्या होगा। देखो यदि साइन थीटा बराबर दे दिया आपको तीन बटा पांच, तो आपको कोट थीटा की वैल्यू निकालनी है। तो यहां से एक चीज समझिएगा कि आपको पता है कि साइन थीटा बराबर होता क्या है, आपको पता है वहां से कि लंब बटा कर्ण होता है। साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा कर्ण। यानी ये जो तीन दे रखा है वो तो लंब है गुरुजी, ये पांच दे रखा है वो है कर्ण। तो आप, आपको पता है कि जो पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं वो होती है कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये आपको पता है। तो आप क्या करोगे, यहां पर कर्ण की वैल्यू दे रखी है कितनी, पांच, तो पांच का स्क्वायर बराबर आधार, आधार तो दे नहीं रखा है तो भाई आधार को आप स्क्वायर ऐसे लगा के छोड़ दो, प्लस हमें लंब की वैल्यू कितनी दे रखी है तीन, तो लंब की वैल्यू रख देंगे तीन का स्क्वायर। यहां से हम आधार की वैल्यू निकालेंगे तो आधार का वर्ग स्क्वायर बराबर ये जो तीन दे रखा है इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी नौ, तो इधर भेज दो इसको, ये प्लस में इधर आते हैं किसमें हो जाएगा माइनस, पांच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, और ये तीन का स्क्वायर ये इधर आते ही माइनस में आ जाएगा नौ, क्योंकि तीन का स्क्वायर नौ होता है। अगर इसमें से माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा सोलह बराबर आधार स्क्वायर। तो हमें ये पता है कि आधार स्क्वायर बराबर सोलह है, तो आधार की वैल्यू क्या आएगी, आधार की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, आधार की वैल्यू यहाँ से निकल कर आ जाएगी, क्योंकि अंडररूट सोलह, भाई दोनों तरफ रूट करेंगे तो यहाँ से स्क्वायर हट जाएगा और ये आधार बराबर क्या आ जाएगा रूट सोलह। और आपको पता है कि रूट सोलह का मान होता है दोस्तों प्लस चार, प्लस माइनस चार। ये कितना आधार की वैल्यू चार आ जाएगी। हमें आधार की वैल्यू यदि चार दे रखी है, हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, कोट थीटा की। किसकी वैल्यू निकालनी है, कोट थीटा की। और आपको पता है कि कोट थीटा, कोट थीटा बराबर क्या होगा, जैसे मैंने बताया था कि लाल बट्टा कक्का, ये ध्यान रखिएगा लाल बट्टा कक्का, क्योंकि टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा आधार होता है, लंब बटा आधार। तो कोट थीटा किसका उल्टा होता है, टेन थीटा का। तो यहां से आ जाएगा आधार बटा लंब। आधार की वैल्यू क्या दे रखी है, आधार की वैल्यू हमने निकाली अभी तक चार आई है, कितनी आई है चार। तो आधार की वैल्यू चार बट्टा लंब की वैल्यू प्रश्न में दे रखी है तीन, तो चार बट्टा तीन is the correct answer हो जाएगा। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है ये इसे लाल बट्टा कक्का से। अब देखो मैंने एक क्वेश्चन और देना आपको, वो क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन ये है, मैंने दिया जैसे, मैंने दिया कि जैसे कोट थीटा, कोट थीटा बराबर वो होने वाली है सर, हमारी क्लास हो गई मान, कोट थीटा बराबर जैसे एक क्वेश्चन करवा दूं मैं, कोट थीटा बराबर जैसे मैंने दे दिया आ, ओके बारह बटा तेरह, तो आपको निकालना है साइन, सॉरी इसमें आप वैल्यू निकालोगे टेन थीटा का मान क्या होगा, एक तो टेन थीटा की वैल्यू निकालो, एक निकालो इसमें साइन थीटा की, ये वैल्यू निकालनी है। यदि क्वेश्चन में ये दे रखा है यदि कोट थीटा बराबर बारह बटा तेरह है तो टेन थीटा की वैल्यू निकालनी है और साइन थीटा की। टेन थीटा आपको पता है कि कोट थीटा का उल्टा होता है, किसका उल्टा होता है, कोट थीटा का उल्टा होता है। तो आप इसको डायरेक्टली, अगर यदि आपको कोट कोट का ही पूछे, यदि आपको कोट कोट का ही पूछे तो आपको यहां पर घबराने की जरूरत नहीं है। यदि कोट बराबर ये दे रखा है तो टेन किसका उल्टा होता है, कोट का। तो आपको पता है कि यहाँ पर तेरह बटा बारह आ जाएगा टेन थीटा का मान। बात आ रही समझ में, क्योंकि इसका उल्टा कर दो, टेन कोट का उल्टा होता है वो। अब हमें वैल्यू पूछ ली, घबरा यहाँ पर हो गया गपड़ा की साइन थीटा की वैल्यू पूछ ली है, तो आपको पता है कि जो इसके बराबर होता है वो क्या होता है, जैसे हमने पढ़ा था दोस्तों कि जैसे लाल बट्टा कक्का होता है, वो लाल बट्टा को कक्का होता है, वो कोट में क्या होगा कि आधार बट्टा लंब होता है। तो आधार तो ये होगा और लंब ये होगा। भाई आधार और लंब दे रखा है हमें, लाल बट्टा कक्का में क्या है लंब दे रखा है लेकिन कर्ण नहीं दे रखा है, तो कर्ण की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो कर्ण की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो यहां से एक चीज समझिएगा कि कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर होता है। इसका मतलब आधार की वैल्यू कितनी है, बारह का स्क्वायर प्लस तेरह का स्क्वायर। बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस प्लस तेरह का स्क्वायर एक सौ उनसत्तर होता है। ये किसकी वैल्यू आएगी, कर्ण की वैल्यू, कर्ण स्क्वायर। यहां से एक सौ चौवालीस इसको जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा, नौ और चार तेरह, एक बच गया, छः और चार दस और एक पाँच, सॉरी पाँच, छः पाँच कितने हो गए ग्यारह, ग्यारह का क्या आ जाएगा एक आ जाएगा, फिर बच गया एक, एक दो और तीन, तीन सौ तेरह आ जाएगा। कितना आ जाएगा तीन सौ तेरह, हम्म, तीन सौ तेरह आ गया। अब हमारे पास कर्ण स्क्वायर की वैल्यू है ये तीन सौ तेरह, तो यहां से कर्ण की वैल्यू क्या आ जाएगी, कर्ण की वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट तीन सौ तेरह, ये आ जाएगी कर्ण की वैल्यू। तो आपको पता है कि यहाँ पर कर्ण की वैल्यू आ गई है, आपको पता होना चाहिए कि साइन थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण। लंब की वैल्यू यहाँ से दे रखी है कितनी, तेरह, लंब की वैल्यू कितनी है तेरह, और कर्ण की वैल्यू यहाँ से आई है हमारे अंडर रूट तीन सौ तेरह, तो यहाँ पर आ जाएगा अंडर रूट तीन सौ तेरह। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा तेरह बटा अंडर रूट तीन सौ तेरह is the correct answer हो जाएगा भाई। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये बात आपके समझ में आई होगी। मैंने जो समझाई है वो मेरे हिसाब से सौ परसेंट दिया है मैंने, और अगर आपके थोड़ा सा और इसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है तो आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिएगा, जैसे कोई बुक ले लीजिए, आपको लगता है कि भाई ये बुक आपके लिए एफर्ट करती है तो आप वो बुक लेके इनकी प्रैक्टिस करिएगा बढ़िया से। और अगर कोई भी क्वेश्चन नहीं समझ में आता है तो आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन में छाप दीजिए, उनका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। जय हिंद, मिलते हैं अगली क्लास में।